नमस्कार प्रिय शिक्षार्थियों, आज हम इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से राजनीति विज्ञान स्नातकोत्तर में पढ़े जाने वाले विषय पाश्चात्य राजनीतिक चिंतन भाग एक पर बात करेंगे। इस बातचीत में हम राजनीतिक चिंतन क्या है जानने का प्रयास करेंगे। साथ ही साथ पाश्चात्य राजनीतिक चिंतन में यूनानी चिंतन के महत्व व यूनान में राजनीतिक चिंतन क्यों विकसित हुआ, इसे भी जानने का प्रयास करेंगे। प्रिय शिक्षार्थियों, इस विषय में यूनानी राजनीतिक चिंतन जो कि लगभग ढाई हज़ार साल पहले से है, उसके साथ उससे लेकर आधुनिक राजनीतिक चिंतन तक पढ़ाया जाता है। यूनानी राजनीतिक चिंतन में सुकरात, प्लेटो, अरस्तु, मध्यकालीन राजनीतिक चिंतन में संत ऑगस्टाइन, एम्ब्रोज, थॉमस एक्विनास, आधुनिक राजनीतिक चिंतन में मैकियावेली, बोदिन को इस भाग में पढ़ाया जाता है। दूसरे भाग में Hobbes, Locke, Rousseau, Karl Marx, Bentham, Hegel आदि विचारकों को पढ़ा जाता है। राजनीतिक चिंतन एक तरीके से विचार मस्तिष्क का की क्रिया है। जब भी राज्य उसके अभिकरणों के बारे में विचार किया जाता है तो उसे राजनीतिक चिंतन कहा जाता है। राजनीतिक चिंतन राज्य, उसकी संरचना, प्रकृति और उसके ध्येय से संबंधित चिंतन है। चिंतन काफ़ी हद तक सिद्धांतों से मिलता जुलता है और चिंतन और सिद्धांत में काफ़ी पुनरावृत्ति होती है। अतः हम इस विषय को इत्मीनान से और ध्यान से पढ़ें। राजनीतिक चिंतन की परंपरा बहुत पुरानी है, जिसका संबंध मनुष्यों के सार्वजनिक जीवन से है। राज्य संबंधी मौलिक प्रश्नों पर विचार, विमर्श एवं मीमांसा यानी कि गंभीर मनन और विचार करना राजनीतिक चिंतन है। राजनीतिक चिंतन को पढ़ने से पहले यह जानना जरूरी है कि राजनीतिक विज्ञान का सरोकार यथार्थ या तथ्यों से है, जबकि राजनीतिक दर्शन का सरोकार आदर्शों, मानकों और मूल्यों से है। राजनीतिक विज्ञान में जहाँ यह पता लगाया जाता है कि राजनीतिक स्थिति में मनुष्य क्या-क्या करते हैं, वहीं राजनीतिक दर्शन में यह निर्धारित करता है कि ऐसी स्थिति में क्या किया जाना चाहिए। राज्य और शासन की प्रकृति और उद्देश्यों के बारे में अलग-अलग राजनीतिक विचारक जो विचार प्रकट करते हैं, जो सुझाव देते हैं, वे राजनीतिक चिंतन की परंपरा का मुख्य अंग है। अधिकतर राजनीतिक चिंतन का जो उद्भव है वो दो कारणों से हुआ है। तत्कालीन सत्ता की व्याख्या करना, यानी कि जो सत्ता है उसे उचित ठहराना, या जो सत्ता है उसमें परिवर्तन की आशा से उसमें उसकी आलोचना करना।
विशेषकर जिन विषयों के बारे में राजनीतिक चिंतन किया गया है, वह उसका प्रमुख जो बिंदु है वह है मनुष्य, राज्य राज्य की उत्पत्ति, राज्य के आकार, संप्रभुता, कानून, सरकार। तो ये जो बिंदु हैं जिन पे विशेषकर विचारकों ने अपनी बात रखी है। एंशिएंट वेस्टर्न फिलॉसफी को, यानी कि जो पाश्चात्य राजनीतिक चिंतन है, उसे ग्रीक मिरेकल भी कहा जाता है, क्योंकि अधिकांश जो राजनीतिक चिंतन है वह ग्रीक में ही उसका उद्भव होता है। अगर हम सुकरात को देखते हैं, प्लेटो को देखते हैं, अरस्तु को देखते हैं, तो ये सभी यूनान से संबंधित विचारक हैं। राजनीतिक दर्शन के क्षेत्र में यूनानी विचारों का महत्व है और आज भी उन प्रश्नों को जिन पे उन्होंने बात रखी है वो आज भी प्रासंगिक हैं, अपनी प्रासंगिकता बनाए हुए हैं। क्यों पॉलिटिकल थॉट ग्रीक में ही प्रारंभ हुआ, उसका प्रादुर्भाव यूनान में ही क्यों हुआ? इस संदर्भ में बार्कर का कथन है कि राजनीतिक चिंतन का प्रारंभ यूनानियों से होता है। राजनीतिक चिंतन के जन्म का यूनानी मानस के शांत एवं स्वच्छ तर्क बुद्धि के साथ संबंध है। इसके कारणों को हम देखें कि क्यों राजनीतिक चिंतन का प्रादुर्भाव ग्रीक में होता है, तो इसके बहुत सारे कारण हैं। जो वहाँ की भौगोलिक स्थिति है वो एक, एक महत्वपूर्ण स्थान रखती है, जिसकी वजह से वहाँ पे राजनीतिक चिंतन का उद्भव हुआ। भौगोलिक स्थिति, यूनानी नाटककार यूरिपिडीज के शब्दों में हमारे वहाँ का वातावरण शांति प्रदान करने वाला है तथा सुखद है। सर्दियों में यहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड नहीं होती है और गर्मियों में यहाँ जो सूर्य की किरणें हैं हमें आहत नहीं करती, यानी कि दोनों ही जो ऋतुएँ हैं वहाँ पे आ, कोई भी वहाँ के लोगों के लिए समस्या उत्पन्न नहीं करती है। और वहाँ की जो जलवायु है वहाँ के लोगों को शारीरिक रूप से हष्ट-पुष्ट बनाती है और जहाँ शारीरिक रूप से व्यक्ति हष्ट-पुष्ट है तो मानसिक रूप से भी वह चिंतनशील बन जाता है। वहाँ की जो प्राकृतिक स्थिति है वहाँ पे जैतून बहुत ज़्यादा पैदा होता है और समुद्र के किनारे होने के कारण वहाँ पे जो भोजन है उसमें जैतून और मछली को शामिल किया गया है, जो स्वास्थ्य के लिए काफ़ी लाभप्रद है। जो उनके जीवन की आवश्यक आवश्यकताएँ हैं, आधारभूत आवश्यकताएँ हैं, वह आसानी से पूरी होने की वजह से वहाँ के लोगों को पर्याप्त समय मिल, मिला कि वो चिंतन मनन और सांस्कृतिक कार्यकलापों पे लग सके। तो एक ये कारण है। दूसरा कारण यह है कि वहाँ के लोगों में जिज्ञासा वृत्ति बहुत ज़्यादा है। उनका चरित्र इस तरीके का है कि वहाँ पे उनमें हर कुछ जानने की जो इच्छा है वो काफ़ी प्रबल है। साथ ही साथ वे जो वाद विवाद से अपनी समस्याओं का समाधान निकालने में वो विश्वास करते हैं और किसी भी वस्तु को परखने और तर्क की कसौटी पर कसने के बाद ही वहाँ के लोग उसे ग्रहण करते हैं। एक यूनानी दार्शनिक ने का कथन है कि मैं सम्राट बनने के बजाय सृष्टि के कारणमूलक नियमों को ढूंढना ज़्यादा पसंद करूँगा। इसके साथ साथ जो वहाँ के लोग हैं, उनको ये अवसर मिला कि वहाँ पे जो विविध शासन प्रणालियाँ हैं, लगभग 150 शासन प्रणालियाँ प्रणालियों से ज़्यादा वहाँ पे शासन प्रणालियाँ हैं और वहाँ पे अलग अलग प्रकार के जो शासन हैं वो चलते हैं। तो लोगों को उनमें तुलना करने का और उनमें क्या सही है और क्या नहीं सही है उसको देखने का उन्हें अवसर मिला। तो कहीं ना कहीं जो वहाँ की विविध शासन प्रणालियों का जो वहाँ पे अस्तित्व है उसने जो राजनीतिक चिंतन है उसको विकसित करने में अपनी भूमिका निभाई। यूनानी चिंतन के अंतर्गत मनुष्य को राज्य का अभिन्न अंग माना जाता है और उसके एक्टिव पार्टिसिपेशन की आशा की जाती है। तो जहाँ पे राजनीति में एक्टिव पार्टिसिपेशन या सक्रिय भागीता, भागीदारी होगी तो वहाँ पे राजनीतिक चिंतन का विकसित होना स्वाभाविक ही होगा। वहाँ पे एक तरीके से छोटे छोटे नगर राज्य थे जहाँ पे डायरेक्ट डेमोक्रेसी या जिसे हम प्रत्यक्ष लोकतंत्र कहते हैं, वो था। तो उसने भी वहाँ के लोगों में राजनीतिक चिंतन को बढ़ाने का काम किया। और वहाँ के जो दो राज्य जो काफ़ी महत्वपूर्ण राज्य थे, जो काफ़ी एक्टिव राज्य थे, जिनमें स्पार्टा और एथेंस हैं, वहाँ की जो शासन प्रणालियाँ थी, वहाँ का जो व्यवस्था थी, उसने भी जो राजनीतिक चिंतक हैं उनको एक दिशा दी राजनीतिक चिंतन के लिए। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि ये कुछ बहुत कारण थे जिसकी वजह से जो ग्रीक है वहाँ पे, या जिसे हम यूनान कहते हैं, राजनीतिक चिंतन का विकास हुआ। यहाँ पे हमें एक मैप दिखाई दे रहा है जिसमें हमें ग्रीक सिटी स्टेट्स दिख रहे हैं, जिसमें एथेंस और स्पार्टा भी है। तो हम देखते हैं कि जो ये है समुद्र के किनारे है और यहाँ पे जो व्यवस्था है एथेंस में, ये समुद्र के तट पर बसा हुआ है और यहाँ पे जो अर्थव्यवस्था है वो व्यापार पे आधारित है। और वहीं जो स्पार्टा है वहाँ पे कठोर अनुशासन, सैन्य मूल्यों की प्रधानता और यहाँ पे ये मैदानी इलाके में बसा हुआ है और यहाँ की जो अर्थव्यवस्था है वो कृषि पर आधारित है और जो कृषि का काम है वो दासों के द्वारा किया जाता था। तो ये जो इनका ये जो दो नगर राज्य हैं, इनका काफ़ी प्रभाव है क्योंकि जो एथेंस है वहाँ से ही सुकरात और प्लेटो संबंधित हैं और जिन्होंने जो राजनीतिक चिंतन है उसको प्रारंभ करने का काम किया। तो इसके बाद हम देखते हैं कि जो वेस्टर्न पाश्चात्य जो मैप है इसमें दिखाई दे रहा है, जिसमें हम देखते हैं कि बहुत सारे अलग-अलग स्टेट हैं। इसमें आप इटली देख रहे हैं, जर्मन देख रहे हैं। तो ये जो अलग-अलग पाश्चात्य देश थे, यहाँ पे अलग-अलग विचारक हुए। ग्रीक में हम देखते हैं कि सारे जो प्लेटो, एरिस्टोटल और सुकरात हैं, ये यहाँ से बिलोंग करते हैं और वहीं इटली से मैकियावेली बिलोंग करते हैं। बौदिन, रूसो, मॉन्टेस्क्यू, कॉम्टे ये फ्रांस से संबंधित है, वहाँ के निवासी थे, वहाँ के दार्शनिक विचारक हैं। Hobbes, Locke, Bentham, Mill, Spencer ये अंग्रेजी दार्शनिक थे, इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं। कांट, हेगल, मार्क्स ये जर्मन से, जर्मनी से बिलोंग करते हैं। तो इस तरीके से जो वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट है, पाश्चात्य राजनीतिक चिंतन है, इसमें हम इन सभी विचारकों को पढ़ेंगे और इसे हम क्यों पढ़ें, क्यों राजनीतिक चिंतन को पढ़ा जाना चाहिए, तो इसके कुछ अगर हम उत्तर दें, दें तो इसमें ये है कि जो राजनीतिक विचार हैं, राजनीतिक चिंतन है, वो एक तरीके से राजनीतिक सिद्धांत के लिए फ्रेमवर्क प्रदान करते हैं। और आज भी जो राजनीतिक प्रश्न है मानव के लिए, जो आज भी चिंता का विषय बने हुए हैं, ऐसे प्रश्नों के उत्तर ढूँढने के लिए राजनीतिक चिंतन का सहारा लिया जाता है, करंट जो प्रॉब्लम्स हैं पॉलिटिकल सिस्टम में उसके सॉल्यूशन के लिए। और उसके साथ ही साथ किसी भी समय में क्या राजनीतिक विचार चल रहा था, इसको जानने के लिए भी हम पाश्चात्य राजनीतिक चिंतन या राजनीतिक चिंतन को पढ़ते हैं। और राजनीति विज्ञान विषय में पाश्चात्य राजनीतिक चिंतन का बहुत ज़्यादा महत्व है और हमें इसे पढ़ते हुए ध्यान देना चाहिए कि कई बार ये होता है कि हम कोई पॉलिटिकल थॉट पढ़ रहे होते हैं, कोई पॉलिटिकल थिंकर पढ़ रहे होते हैं, तो उसे हम अपनी तरीके से देखने लगते हैं कि ये पॉलिटिकल थिंकर ऐसा क्यों कह रहा है। जब हम इसे पढ़ें तो हम ध्यान रखें कि हम उसके विचार को समझें कि वो किस, उसकी, उसके तत्कालीन परिस्थितियाँ क्या होंगी। अगर प्लेटो कोई राजनीतिक चिंतन के चिंतन दे रहे हैं, कोई राजनीतिक बात कर रहे हैं, तो वो आज से ढाई सौ, ढाई हज़ार साल वर्ष साल पहले की बात कर रहे हैं। तो इस बात को हमें समझना चाहिए। तो आज का जो वीडियो लेक्चर है वो हम यहीं पे समाप्त करते हैं और आगे आने वाली जो लेक्चर हैं उसमें हम सोफिस्टोस की बात करेंगे, जो कि पाश्चात्य राजनीतिक चिंतन में एक तरीके से प्लेटो से पहले के चिंतक हैं, जो एक तरीके से वेतनिक शिक्षक हुआ करते थे और एक तरीके से हम उन्हें फर्स्ट प्रोफेशनल टीचर भी कह सकते हैं। इसके साथ ही साथ जो आगे के विचारक हैं हम आगे के लेक्चर्स में देखेंगे। धन्यवाद।